Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% फ्री क्वालिटी एजुकेशन। और 100% का मतलब क्या है? क्या आपसे दो चैप्टर के बाद यहाँ पर कोई फी डिमांड की जाती है? जी नहीं, यहाँ पर आपको आपके सारे सब्जेक्ट्स के सारे चैप्टर्स, मतलब all subjects all chapters free of cost पढ़ाए जाते हैं विद एग्जाम प्रिपरेशन। तो कितना अच्छा है ना। सो वेल, हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Science सब्जेक्ट, लेकिन Science की शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको आपके बाकी टीचर्स से जो कि आपके क्लास 7th में पढ़ाते हैं उनसे इंट्रोड्यूस करवा देती हूँ, जो कि आपको कुछ मैथ्स, इंग्लिश, सोशल पढ़ाते हैं और हिंदी पढ़ाते हैं। वेल, इनका साथ होगा तभी तो हम होंगे कामयाब हमारे एग्जाम्स में। तो इनसे भी जुड़े रहिए, इनके भी सारे वीडियो लेक्चर्स को देखते रहिए। चलिए अब शुरुआत करते हैं हमारे नेक्स्ट MCQ की। तो हम शुरुआत करने जा रहे हैं हमारे नेक्स्ट चैप्टर की, जो कि है chapter number 16, water a precious resource. Well, इसमें हमने क्या पढ़ा था? इसमें हमने आपको बताया था कि वाटर का कंजर्वेशन क्यों ज़रूरी है, क्यों आपको उसको बचा के चलना है, और इसको कम होने में या जो वाटर अपना वाटर टेबल जो डिप्लीट हो रहा है उसके क्या रीजंस थे। तो ये जो सारी चीज़ें हैं हम ऑलरेडी पढ़ चुके थे कि भाई इंक्रीजिंग पॉपुलेशन के कारण हमारी डिमांड्स बढ़ती है, तो एग्रीकल्चर लैंड बढ़ जाते हैं, इंडस्ट्रीज़ का सेटअप ज़्यादा हो रहा है, तो हर जगह पर ग्राउंड वाटर का यूज़ होता है, जिसकी वजह से आपके जो ग्राउंड वाटर टेबल है वो रिड्यूस होता जा रहा है। क्लियर है? तो हमने ये सारी चीज़ें तो ऑलरेडी पढ़ ली थी। चलिए अब इसके जो MCQ है उनकी शुरुआत करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है आपके सामने कि water is found in, water कहाँ पर आपको मिलता है? तो पानी जो है वाटर is found in मतलब कि वाटर जो है वो किस फॉर्म में आपको मिलता है, सॉलिड, लिक्विड या फिर गैशियस फॉर्म। तो देखिए, अब मैंने आपको बताया कि जो पानी है ना एक ऐसी चीज़ है जो आपको तीनों ही फॉर्म में मिल जाती है। कैसे? अब आप मैक्सिमम बच्चे जो हैं वो ये आंसर अगर देख रहे होंगे इस video को तो वही सोचेंगे कि लिक्विड फॉर्म में पानी मिलता है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपका ये जो पानी है ये आपको तीनों फॉर्म्स में मिलता है। आप ज़रा थोड़ा सा सोचिए और पहुंचिए अपने नॉर्थ या फिर साउथ पोल के पास, वहाँ पर बर्फ़ है, तो बर्फ़ किसकी है? पानी से ही तो बनी होती है। तो मतलब कि सॉलिड फॉर्म में भी पानी अवेलेबल है और साथ ही साथ लिक्विड फॉर्म में तो आप देखते ही हैं, रिवर्स में, लेक में, सी वाटर, ये सब कैसा है? ये सभी हमारा लिक्विड फॉर्म का पानी है। अब इसके अलावा ये जो गैशियस फॉर्म है वो कैसे होता है? तो भाई गैशियस फॉर्म का क्या मतलब होता है कि जब पानी जो है वो वेपर के फॉर्म में एटमॉस्फेरिक एयर के साथ में ऊपर की तरफ जाता है, ठीक है। तो जैसे ही सन की एनर्जी हीट देती है आपके वाटर बॉडीज को, तो पानी क्योंकि जल्दी गर्म और जल्दी ठंडा होता है, मतलब जल्दी गर्म मत तो हो जाता है लेकिन ठंडा होने में थोड़ा सा टाइम लगाता है, तो जो गर्म हो जाता है, मतलब कि गर्म या ठंडे की बात नहीं है, जैसे ही पानी में जो हीट एनर्जी आती है तो वो जल्दी से वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो जैसे ही सन की एनर्जी आई, पानी किसमें कन्वर्ट होने लग गया? वेपर में। अब ये जो वेपर्स हैं वो ऊपर की तरफ उठते हैं, तो यही इसका गैशियस फॉर्म है पानी का। तो इसका मतलब ये जो आपका पानी है वो आपको लिक्विड, सॉलिड और गैस तीनों ही स्टेट में मिलता है। तो इसका ऑप्शन होगा option number D, that is all of these. अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा सकता है वो है water day is celebrated on. अब ये जो वर्ल्ड वाटर डे है इसका कंप्लीट नाम अगर मैं आपको बताऊं तो ये है वर्ल्ड वाटर डे। अब ये वर्ल्ड वाटर डे कब मनाया जाता है और क्यों मनाया जाता है? <clears throat> अब देखिए, जैसे कि विमेंस डे मनाया जाता है, चिल्ड्रंस डे मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है? ताकि सबको एक बार साल में ये बात याद रहे कि भाई सभी लोग इम्पॉर्टेंट हैं, ठीक है। मेंस डे भी होता है, वुमेन्स डे भी होता है, चिल्ड्रंस डे भी होता है। तो यहाँ पर इस वर्ल्ड में जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, जितने भी चीज़ें हैं, सभी अपनी जगह इंपॉर्टेंट है और उनकी इंपॉर्टेंस को याद दिलाने के लिए और उनके हक के लिए एक एक डे हम बना देते हैं। तो पानी जो कि हम सभी ह्यूमंस के लिए, सारे ऑर्गेनिजम्स के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए भी एक डे होना चाहिए जिसमें हम ये चीज़ दोबारा से ये रिकॉल करें कि हमें पानी को बचाना है, पानी को गंदा नहीं होने देना है, ठीक है। और इतनी कोशिश करना चाहिए कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाना चाहिए जिससे कि हम पानी को ज़्यादा तरीके से ग्राउंड वाटर में भेज सकें, ग्राउंड वाटर का जो लेवल है उसे बढ़ा सकें, है ना। तो एक डे मनाया गया मार्च में। अब मार्च की वो डेट कौन सी है? तो वो मार्च की डेट है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च। तो हर साल ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च को हम मनाते हैं वर्ल्ड वाटर डे, ठीक है। क्या मनाया जाता है? World water day. क्लियर? चलिए, तो यहाँ पे इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। So our body contains dash portion of water. अब हमारी बॉडी में क्या होता है? बहुत सारी चीजें होती हैं, ब्लड होते हैं, हमारी बॉडी में बहुत सारे पार्ट्स हैं और साथ ही साथ है पानी। और ये पानी आपकी बॉडी में क्या करता है? तो जैसे हमारे पेड़ पौधों के लिए पानी, एनिमल्स के लिए पानी रिक्वायर्ड होता है, उसी तरीके से हमारी बॉडी के प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए पानी की ज़रूरत सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि प्रॉपर न्यूट्रिशन हमारी बॉडी में पानी से ही आ जाता, से ही पहुंच पाते हैं। और दूसरी चीज़, पानी ही एक ऐसी चीज़ है जो कि जितना भी वेस्ट आपकी बॉडी के अंदर डेवलप हुआ है उसे बाहर निकालने का काम करता है। तो पानी की जो अमाउंट है या जो पानी की जो परसेंटेज है वो आपकी बॉडी में कितना होता है? तो वो होता है 75%। कितना होगा? 75%। तो इसको बिल्कुल ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा कि our body contains 75% portion of water.
That is option number A. आगे चलते हैं, इसे हम यहाँ पर क्लियर करके पहुँचेंगे सीधे क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा गया है कि which one of the following is the cause of depletion of water table. अब वाटर टेबल मतलब कि ग्राउंड वाटर लेवल से रिलेटेड है, ठीक है, ऐसा याद रख सकते हैं आप। तो ये डिप्लीशन ऑफ वाटर टेबल किस वजह से हो रहा है? तो भाई देखिए, increasing population, agriculture activities, increasing industry या फिर ऑल ऑफ दीज। आप थोड़ा सा सोचिए कि अगर इंक्रीजिंग पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो अब हर इंसान को, हर ह्यूमन को क्या चाहिए है? उसे रहने के लिए घर चाहिए है, हाउसेस चाहिए, खाने के लिए फूड चाहिए है, और इस फूड रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए फिर क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा एग्रीकल्चर लैंड बनेंगे। सो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ बढ़ेंगी तो क्या होगा, अब हर जगह पर नहरें नहीं हो सकती, तो क्या होता है, उस एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ को आ, सही तरीके से चलाने के लिए, क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए फार्मर्स को पानी की रिक्वायरमेंट होगी। तो सब क्या करेंगे, सब अपना अपना वाटर टेबल, अपना अपना वाटर ट्यूब वहाँ पर स्टार्ट करेंगे, ग्राउंड वाटर से पानी लेना शुरू करेंगे पंप के थ्रू। अब बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे तरीके से वाटर पंप से पानी लेना शुरू कर दिया, तो क्या होगा, नीचे जो आपका ग्राउंड वाटर है वो कम हो जाएगा। साथ ही साथ अब लोगों की रिक्वायरमेंट है कि हमें घर तो है, हमें गाड़ी भी चाहिए, हमें फ्रिज चाहिए, टीवी, फ्रिज, सब कुछ चाहिए, हमें मेडिसिन चाहिए, हर चीज़ चाहिए। तो जितनी पॉपुलेशन उतना ज़्यादा हर चीज़ की रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। तो इसके लिए फिर इंडस्ट्रीज डेवलप होने शुरू हो गई। अब इंडस्ट्रीज जगह जगह पर लगी, अब ऐसी जगह पर लगी जहां पर कुछ वाटर बॉडीज है, लेकिन अब हर हर इंडस्ट्री को तो आप नहर के किनारे या नदी के किनारे नहीं पर नहीं बना सकते। आपको क्या करना पड़ेगा, आपको कहीं ऐसी जगह पर, एक तो शहर से थोड़ा दूर इंडस्ट्री लगानी पड़ती है, तो ऐसी जगह पर इंडस्ट्रीज को बनाया जाता है या इंडस्ट्रीज ऐसी जगह पर सेटअप होती है जो कि शहर से दूर हो। अब हर जगह पर क्योंकि रिवर नहीं है तो वो फिर से क्या करेंगे, अपने इंडस्ट्रियल रिक्वायरमेंट में पानी की जो जो भी नीड है उसे कंप्लीट करने के लिए ग्राउंड वाटर का पानी लेंगे। तो मतलब कि ये सारी चीज़ें एक दूसरे से रिलेटेड है, इंटरलिंक्ड है। क्लियर हुआ? तो इसका मतलब कि अगर डिप्लीशन ऑफ वाटर टेबल हो रहा है तो इसका मतलब कि क्या हो रहा है, ये सारे ही कारणों के कारण, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ी तो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज बढ़ी और साथ ही साथ पॉपुलेशन में लोगों की डिमांड को पूरा करने के लिए इंक्रीजिंग इंडस्ट्रीज, मतलब कि इंडस्ट्रीज ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ना शुरू हो गई। तो इन सभी में क्योंकि पानी लगता है और सभी के पास रिवर्स नहीं है तो सब ग्राउंड वाटर के पानी को लेते हैं। इसी कारण से जो वाटर टेबल है वो धीरे धीरे रिड्यूस होता जा रहा है। क्लियर? आगे पहुंचेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ।
So dash represents the solid form of water. ठीक है, water vapour, snow, lake water या वेल वाटर। अब देखिए सॉलिड का मतलब क्या होता है, जिसको आप उठा पाए, जिसका कुछ छोटा बहुत वेट हो। क्या आप वेपर को या फिर आ, वेल से या लेक वाटर को उठा पाते हो? नहीं, पानी तो बह जाएगा, आप उसको मतलब कैसे आप लोग, ये सब लिक्विड फॉर्म है। तो सॉलिड फॉर्म इसमें से सिर्फ आपको क्या समझ में आ रहा है? अगर ऐसे ऑप्शन दिए हुए हैं तो इसका मतलब जो स्नो है यही आपको क्या बताएगा, यही बताएगा solid form of water. Clear है? चलिए तो इसको यहाँ पर हम खत्म करके नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ पहुंचेंगे। The process of seeping of water into the ground is called. अब ये process of seeping of water क्या होती है? एक्विफायर, इनफिल्ट्रेशन, वाटर साइकिल या ऑल ऑफ दीज। अब ये जो पानी है, सीप करना क्या मतलब क्या होता है, धीरे धीरे पानी का अंडरग्राउंड जाना या फिर आपके जो सरफेस है उसके अंदर जाना। तो ये जो प्रोसेस है seeping of water into the ground, उसको क्या कहेंगे? इनफिल्ट्रेशन कहते हैं या फिर एक्वीफायर कहते हैं या वाटर साइकिल कहते हैं। तो देखिए वाटर साइकिल तो ये नहीं होती। वाटर साइकिल का मतलब क्या होता है, वो पूरी प्रोसेस जिसमें कि रेन होती है, आपका पानी पहले वेपर में वेपर में कन्वर्ट होगा, वेपर के बाद ये जो पानी है ये ऊपर जाएगा जहाँ पर थोड़ा सा कोल्ड डाउन, कूल डाउन होता है और उसके बाद आ, आपके क्लाउड फॉर्मेशन होगा एंड then जो पानी है वो रेन के फॉर्म में नीचे आता है। तो ये पूरी वाटर साइकिल होती है। एक्वीफायर और इनफिल्ट्रेशन में कोई एक ऑप्शन हो सकता है। तो एक्वीफायर्स क्या होते हैं, जो कि पानी को क्लीन करने का, या जैसे एक्वीफायर्स आपके घर में लगे हुए थे, होते हैं जो कि पानी को क्लीन करता है, तो उसको हमारे सरफेस पर ग्राउंड में कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि पानी को फिल्टर करने का काम करता है। तो ये जो सीपिंग प्रोसेस है उसको आप कहते हो इनफिल्ट्रेशन की प्रोसेस, जो कि इन एक्वीफायर्स के कारण की जाती है। एक्वीफायर्स कौन होते हैं अब पानी के लिए? तो ये जो पेड़ पौधों की जो रूट्स होती हैं, ये जो आपके बड़े बड़े से रॉक्स होते हैं, पेबल्स होते हैं, ये सभी इसके एक्वीफायर्स होते हैं जो कि सीप करते हुए धीरे धीरे पानी को, कचरे को या जो भी उसमें ऐसी चीज़ आई हो उसको हटाते हुए धीरे धीरे पानी को नीचे की तरफ भेजते हैं और इसी को आप क्या कहते हो, इसी को आप इनफिल्ट्रेशन की प्रोसेस कहते हो। Okay, so the process of seeping of water into the ground is called infiltration. Clear है? चलिए तो आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंथ की तरफ। The water below the ground is known as. अब हमारे ग्राउंड के नीचे जो पानी होता है हम उसे क्या कहते हैं? अब ग्राउंड के नीचे पानी है तो आप उसे क्या कहोगे? आप क्या उसे प्योर वाटर या पॉल्यूटेड वाटर कहोगे? अब वो प्योर है या पॉल्यूटेड है ये तो बात की बात है, क्योंकि वो चेक करेंगे तो हम बताएंगे। लेकिन वो जो पानी जो कि ग्राउंड के अंदर होता है हम उसे कहते हैं ग्राउंड वाटर। क्या कहते हैं हम इसे? Ground water. Clear?
चलिए, सो क्वेश्चन नंबर सेवन के बाद हम आ गए हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। ये जो पूरा चैप्टर है ना वो बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, एक पूरा आपको थ्योरी ही पढ़ना है और सब चीज़ों को समझते हुए चलना है। अगर आपने पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ा हुआ है तो आप सारे तरीके के आंसर्स दे पाएंगे, ठीक है। चलो सो क्वेश्चन नंबर एट पे चलेंगे तो भाई the large well like structure which is used in olden times for rain water harvesting is called. अब आपने ओल्डन टाइम की बात की जा रही है, मतलब कि जब किसी भी चीज़ का डेवलपमेंट नहीं था, पंप वाटर पंप्स नहीं थे, ट्यूबवेल्स नहीं थे, तो उसके पहले के ज़माने में बहुत ओल्डन, ओल्ड टाइम की बात की जाए तब क्या किया जाता था वाटर, रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए। अब रेन वाटर हार्वेस्टिंग में आजकल तो भाई टेक्नोलॉजी यूज होती है, ऊपर एक कुछ सिस्टम लगाया जाता है जिससे पानी जो है drop by drop ground water में जाता है, ठीक है। तो पहले कैसे रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जाती थी? वहां पर वेल बनाए जाते थे या बावरी बनाई जाती थी या फिर जोहार बनाया जाता था या चेक डैम्स बनाए जाते थे। तो वेल ये जो जितनी भी चीज़ें हैं, चेक डैम या बाकी की सारी चीज़ें, ये आपके रिसेंट टाइम की हैं, ठीक है। बहुत पुराने की बात की जाए तो आप अगर कभी राजस्थान गए होंगे, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि एक ऐसा जगह होती है जहां पानी स्टोर्ड होता है, ठीक है, और वहां बहुत सारी सीढ़ियों से आपको नीचे जाना पड़ता है। बहुत नीचे नीचे आप जाओगे तो आपको बहुत बड़े से एरिया में बना हुआ दिखेगा वो स्ट्रक्चर जिसमें पानी होता है, और उसे क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं बावरीज, ठीक है। ये जो बावरीज होती थी उनकी मदद से रेन वाटर हार्वेस्टिंग, मतलब कि ये जो आपका ग्राउंड वाटर है उसका लेवल भी बना हुआ रहता था और जो पानी बारिश के टाइम पर आता था वो वहां पर जाकर के स्टोर भी होता था। समझ में आया कितना अच्छा कॉन्सेप्ट था? मतलब हमारे एंशिएंट टाइम से ही लोगों में, इंडिया में इस चीज की अवेयरनेस थी कि हमें ग्राउंड वाटर के लेवल को मेंटेन करना चाहिए, तभी जाकर के हम बहुत सारी जगह जैसे हमारे रिवर्स हैं या हमारे जो कुएं हैं वहां पर हमें पानी मिल पाएगा। तो इसका जो सही आंसर होना चाहिए वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। So which of the following doesn't show water shortage. अब इसमें से आपको क्या समझ, मतलब किस पॉइंट को पढ़ के ये समझ में आएगा कि इसमें वाटर शॉर्टेज नहीं हो रही है। Taps running dry, long queues for getting water, marches and protest for demand of water, three buckets of water per person per day. देखिए टैप्स रनिंग ड्राई मतलब कि आपके घर में जो नल आता है उसमें पानी नहीं है, बिल्कुल सूखे हुए हैं, खोल आप उसको अगर ओपन भी कर रहे हैं तो पानी नहीं आ रहा। Next is long queue for getting water, बहुत लंबी लंबी लाइनें लगी होती है, आपने पिक्चर देखी होगी, मतलब कि लंबी लंबी लाइनें लोगों ने कब लगाई होंगी? तभी लगाई होंगी जब पानी की कमी हो, या ऐसे ही सब खड़े हुए हैं बाल्टियों को लेकर के। जी नहीं, जब बहुत ज़्यादा पानी की शॉर्टेज होती है तो लोग लंबी लंबी लाइनें लगाते हैं और एक जगह जहाँ पानी आता है उसके लिए बहुत मशक्कत करते हैं।
फिर है marches and protest for demand of water. अब लोग लड़ाई करने निकल पड़े हैं, मार्च करने, प्रोटेस्ट करने कि हमें पानी चाहिए, हमें पानी चाहिए। तो अगर उनके घर में ऑलरेडी पानी होगा तो वो क्यों बाहर आएंगे, क्यों अपनी डिमांड रखेंगे? इसका मतलब यहाँ पर भी शॉर्टेज ऑफ वाटर दिखाई दे रही है। लेकिन अगर एक व्यक्ति को एक दिन में थ्री बकेट पानी मिल रहा है तो क्या ये शॉर्टेज है? जी नहीं। तो ऑप्शन नंबर डी से शॉर्टेज ऑफ वाटर नहीं समझ में आती, लेकिन पान बाकी के जो ये दो तीनों ऑप्शंस हैं ए, बी और सी, इसमें हमें समझ में आ रहा है कि हाँ भाई यहाँ पर ज़रूर पानी की कमी हो रही है, तभी नल में से ना तो पानी आ रहा है, लोग लंबी लंबी लाइनें लगा कर खड़े हुए हैं पानी के लिए और प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मार्च कर रहे हैं। तो भाई ऑप्शन नंबर डी जो है ये हमारे लिए सही होगा। ओके, चल तो यहाँ पर हमने क्वेश्चन नंबर नाइन कंप्लीट किया। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। So every drop counts is a slogan related to. अब एवरी ड्रॉप काउंट का क्या मतलब होता है, किस से रिलेटेड स्लोगन होगा? तो counting of drops of any liquid, क्या ये किसी भी लिक्विड की ड्रॉप्स की काउंटिंग है, या काउंटिंग वाटर ड्रॉप्स, या पानी के water drops, important of water, important of counting. तो एवरी ड्रॉप काउंट से क्या समझ में आता है? क्या इसका मतलब कि वाटर ड्रॉप्स को काउंट करना है या फिर इससे आप काउंटिंग सीख रहे हो? तो एवरी ड्रॉप काउंट का मतलब होता है कि एक एक पानी की बूंद जो है वो बहुत ज़्यादा हमारे लिए ज़रूरी है, इम्पॉर्टेंट है। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि हम यहाँ पर समझ रहे हैं इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर, कि पानी की एक एक बूंद बचा करके चलनी है, तभी जा करके हमारी आने वाली जो जनरेशन है वो उस पानी का यूज़ कर पाएगी। तो इसका मतलब इम्पोर्टेंस ऑफ वाटर यहाँ पर दिखाया जा रहा है, that is option number C. Clear हुआ आपको? चलिए, सो क्वेश्चन नंबर टेन के बाद आपसे क्वेश्चन नंबर इलेवन या फिर इस और क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है? तो आपसे पूछ सकते हैं कि rain water harvesting is one of the way to conserve. अब रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जाती है, ठीक है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग के लिए आजकल जो गवर्नमेंट है वो भी आपको काफ़ी सपोर्ट करती है कि आप अपने घर में रेन वाटर हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। तो ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग एक्चुअल में है क्या, किस तरह की क्या कंजर्वेशन है, ये कौन से पानी का कंजर्व करना, मतलब किस तरीके के पानी को हम बचा रहे हैं या उसके हेल्प से क्या चीज़ कर रहे हैं। तो क्या ये फ्रेश वाटर से रिलेटेड है, या ये सी वाटर से रिलेटेड है, या फिर पोर्टेबल वाटर से रिलेटेड है, या फिर ये एक रेन वाटर से रिलेटेड है। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है, जो कि किससे रिलेटेड है, रेन से रिलेटेड है। मतलब कि बारिश के टाइम पर जो पानी आपका सीवेज में चला जाता है या यहाँ वहाँ बह कर के वेस्ट हो जाता है, उस पानी को ग्राउंड लेवल तक पहुँचाने के लिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग की जाती है। इसमें घरों की छतों पर सिस्टम होता है जिससे कि पानी जो है वो बारिश का पानी उसमें इकट्ठा होता हुआ धीरे-धीरे आपके ग्राउंड तक पहुंचता है और इस तरह से ग्राउंड का जो पानी है उसको हम बढ़ा देते हैं। और ये ग्राउंड का पानी कहाँ जाता है? धीरे-धीरे से ये आपके आसपास की नदी में या लेक में जाएगा और वहाँ के लेवल को बढ़ाएगा, या फिर ग्राउंड वाटर अंदर ही स्टोर रहेगा और जिसका यूज़ आप कैसे कर सकते हो, आप ट्यूबवेल्स की मदद से उसका यूज़ कर सकते हो। तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग में किसको कंजर्व करना है? रेन वाटर हार्वेस्टिंग का मतलब है रेन वाटर को कंजर्व करो, उसको बचाओ और उसका यूज़ करो वाटर के ग्राउंड, ग्राउंड लेवल को बढ़ाने के लिए। ठीक है, तो इसका ऑप्शन होगा option number D, that is rain water. आगे चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा सकता है कि how many forms of water are there, only one, only two, only three. तो फॉर्म्स का बात कर रहे हैं तो वाटर किस किस फॉर्म में होता है? तो भाई वाटर जो है ये सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, इन तीनों फॉर्मों में होता है। सॉलिड मतलब आइस, लिक्विड मतलब जो आपका पानी आप देखते हो, और गैस मतलब कि वेपर के फॉर्म में। तो जो आपका पानी है, ठीक है, वो कितने फॉर्म में है? थ्री फॉर्म में। तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा? टू, वन या थ्री। तो इसका होगा थ्री, ओनली थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वाटर इज फाउंड इन. अब वाटर जैसे कि अभी क्वेश्चन में हमने देखा तो वाटर जो है ये सभी फॉर्म्स में मिल सकता है। ठीक है, so water on earth has been maintained due to. अब पानी में जो पानी है, सॉरी हमारे जो अर्थ पे जो पानी है वो किस वजह से मेंटेन रहता है? हमारे अर्थ पे पानी कैसे आता है या फिर मेंटेन कैसा रहता है, मतलब अगर खत्म हो गया तो फिर दोबारा से कैसे आ जाता है? ग्राउंड वाटर से, ओशियंस के कारण, रिवर्स के कारण या फिर वाटर साइकिल के कारण। अब देखिए ग्राउंड वाटर में पानी कैसे आएगा? जब बारिश होगी तो बारिश में पेड़ पौधे जो है या जो आपके प्लांट्स हैं वो क्या करेंगे, उस पानी को सोक करेंगे। सोकिंग करते करते धीरे धीरे सीप होगा वो आपके अंडर वाटर, मतलब ग्राउंड के अंदर। ठीक, तो इस तरह से ग्राउंड वाटर किस पे डिपेंड हुआ? तो ग्राउंड वाटर भी किस पे डिपेंड है? ये डिपेंड है आपके रेन पर, डिपेंड ऑन रेन। ठीक है, अब ओशियंस, अब ओशियन की बात करूं अगर मैं, तो ओशियन क्या हर जगह है? क्या आपके जो अर्थ है हर जगह आपको ओशियन मिलेगा? नहीं। जैसे कि अगर मैं एमपी में रहती हूँ तो मेरे आसपास तो ओशियन ही नहीं है। इसका मतलब कि इस अर्थ का इतना पोर्शन तो फिर पानी से एम्प्टी रह जाता, खाली रह जाता। तो ओशियन जो है ये आपके पूरे अर्थ पर पानी तो नहीं पहुंचाते, क्योंकि अर्थ का कुछ हिस्सा जो है वो सरफेस है, ठीक है। रिवर्स क्या है? रिवर्स अगेन कुछ ही जगह पर है, बाकी जगह पर तो रिवर्स पहुंचेगी नहीं। तो फिर कैसे ये जो पानी है ये हर जगह आ जाता है? तो ये पानी जो है वो आता है वाटर साइकिल के कारण, क्योंकि इसी वाटर साइकिल के कारण रेन होती है और यही रेन क्या करती है, आपकी रिवर्स को, आपके ओशियन को तो वैसे इतना हेल्प की ज़रूरत नहीं है, और आपके ग्राउंड वाटर, इन दोनों को हेल्प करती है, ठीक है। तो अगर देखा जाए कि water on earth has been maintained due to, तो किसकी वजह से जो आपकी पूरी अर्थ है वहां पर पानी मेंटेन रहता है, तो वो रहता है वाटर साइकिल के कारण। क्योंकि वाटर साइकिल का क्या मतलब होता है, ये जो ओशियंस है, ठीक है, ओशियन की अगर बात करें तो जब इसको सन की एनर्जी मिलेगी तो सन की एनर्जी की वजह से ये जो पानी है ये धीरे धीरे गर्म होकर के वेपर के फॉर्म में बदलता है, वेपर के फॉर्म में ऊपर उठता है, ठंडा होता है, इस तरह से क्लाउड फॉर्मेशन करता है। और जब ये आपके क्लाउड जो है वो पानी से भर जाते हैं तो फिर हो जाती है रेन, ठीक है। तो ये पूरी वाटर साइकिल आपने पढ़ी थी और ये हर जगह पर आपके अर्थ के हर पार्ट पे होती है। अब हर जगह अलग-अलग तरीके से वाटर साइकिल बनेगी और अलग-अलग तरीके से आपका रेन हो सकती है। आई बात समझ में? तो वही वाटर साइकिल के कारण ही आपकी जो पूरी अर्थ है वहां पर पानी मेंटेन रहता है। अगला क्वेश्चन है question number 15, the upper limit of the layer of earth in which water is found is called. अब आपकी जो वो लिमिट, अपर लिमिट जहां पर पानी मिलता है, मतलब अर्थ की जब आप खुदाई करेंगे, डिग करेंगे, तो अंदर आपको कहां पर पानी मिलता है? इनफिल्ट्रेशन, एक्वीफायर, वाटर टेबल या फिर ग्राउंड वाटर। तो ऑब्वियस सी बात है हम इसे क्या कहते हैं, वाटर टेबल, ठीक है। वाटर टेबल वो एक लेवल होता है जहां पर आपको पानी मिलना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट है question number 16, water from which of the following source is clean and safe to drink. अब आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सा पानी जो है वो क्लीन होता है और हमारे लिए सेफ रहेगा, ground water, lake water, river water या ओशियन वाटर। अब ओशियन वाटर को तो आप पी नहीं सकते क्योंकि वो खारा होता है, सॉल्टी होता है। रिवर वाटर और लेक वाटर की बात करें तो रिवर और लेक में कई तरीके की गंदगी हम ह्यूमंस ही डालना शुरू कर देते हैं। कहीं से इंडस्ट्रियल वेस्ट आ रहा है तो वो भी उसमें चला गया, या फिर आपके आसपास का जो कूड़ा कचरा है वो उसमें मिल जाता है, ठीक। लेक वाटर भी ओपन रहता है, उसमें कई तरीके से आपको फिशेस मिलेंगी, एनिमल्स मिलेंगे, उनका भी वेस्ट आपको मिल जाएगा, रिवर में भी मिल जाता है। तो ऐसा कौन सा पानी है जो सबसे ज़्यादा प्योर होता है? तो वो पानी है आपका ग्राउंड वाटर, क्योंकि रिवर और लेक तो बहुत सारी जगह से बहते हुए आते हैं, तो किसी न किसी फॉर्म में अगर हम उसमें कुछ वेस्ट को ना भी डालें, इंडस्ट्रियल वेस्ट को ना डालें, ह्यूमन वेस्ट को ना डालें, तो भी ये जो रिवर और वाटर, ये जो आपका लेक होता है, क्योंकि बहुत सारी जगह से आ रहा होता है, तो उसमें कुछ ना कुछ पानी कंटेमिनेटेड होता है। तो जो साफ पानी होता है, जो ग्राउंड वाटर का पानी है, वो एकदम क्लीन होता है, क्योंकि वो अंडरग्राउंड है। अंडरग्राउंड उसमें कई तरीके से जो एक्वीफायर्स हैं वो इनफिल्ट्रेशन की प्रोसेस करते हैं और जो पानी है वो प्योर फॉर्म में होता है। तो सबसे ज़्यादा साफ पानी आपको किसका मिलेगा? आपको मिलेगा ग्राउंड वाटर का। बाकी जगह का क्यों नहीं मिलेगा तो हम बता चुके हैं। नेक्स्ट है which one of the following is responsible for water shortage. अब इसमें से वाटर शॉर्टेज का कारण क्या है? Drip irrigation, over population, heavy rainfall, infiltration. अगर आपको इन सभी का मतलब पता है तो आपको इसको आंसर देने में देरी नहीं लगेगी। इसका जो आंसर होना चाहिए वो तो मैं आपको डिस्कस करूंगी ही, लेकिन सब तब तक एक छोटा छोटा सा ओवरव्यू दे देते हैं कि बाकी का क्या मतलब है। ड्रिप इरिगेशन का मतलब क्या होता है? अब आप कोई बीमार होता है, ठीक है, तो उसको बॉटल्स लगाई जाती है, ठीक है, ड्रिप लगाई जाती है। ड्रिप का मतलब बूंद बूंद करके वो जो मेडिसिन है उस व्यक्ति के अंदर, उस पर्टिकुलर पर्सन के अंदर जाती है, ठीक है। तो ड्रिप इरिगेशन में क्या किया जाता है कि आपका पानी जो है वो यहाँ वहाँ वेस्ट ना हो और डायरेक्ट रूट में प्लांट के आ जाए, तो उसे कहते हैं ड्रिप इरिगेशन। तो इस मदद से आप क्या वाटर शॉर्टेज में हेल्प कर रहे हो? तो जी हाँ, हम वाटर शॉर्टेज ना हो इस चीज़ में ड्रिप इरिगेशन से मदद कर सकते हैं, क्योंकि इसमें भी हम क्या करेंगे, इसमें हम वाटर के वेस्ट को रिमूव कर रहे हैं या फिर कम कर रहे हैं। फिर है ओवर पॉपुलेशन। ओवर पॉपुलेशन क्या वाटर के शॉर्टेज के लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो जी हाँ, ओवर पॉपुलेशन बिल्कुल रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होगी उतना ज़्यादा लोग होंगे, उतने ज़्यादा लोगों को पानी की रिक्वायरमेंट होगी, तो ग्राउंड वाटर का यूज़ करेंगे, रिवर वाटर का यूज़ करेंगे। अब धीरे धीरे पानी की शॉर्टेज जो है वो पॉपुलेशन के कारण ही होती जा रही है। हैवी रेनफॉल, तो क्या हैवी रेनफॉल की वजह से भी वाटर शॉर्टेज हो सकता है? जी नहीं, रेनफॉल तो क्या करेगी, पानी बहुत तेजी से आएगा तो ये आपके ग्राउंड वाटर में कहीं ना कहीं से जाएगा ही जाएगा, रिवर्स में जाएगा और पानी के लेवल को बढ़ाएगा। तो ये शॉर्ट नहीं कर रहा है बल्कि इंक्रीज कर रहा है। Infiltration is the process. Infiltration क्या है? प्रोसेस है जिसमें कि आपकी जो एक्वीफायर है ग्राउंड के, वो पानी को धीरे धीरे ग्राउंड वाटर तक पहुंचाते हैं, ठीक है, वाटर टेबल तक पहुंचाते हैं और ग्राउंड वाटर को इंक्रीज करते हैं। तो इसीलिए इनफिल्ट्रेशन भी वो प्रोसेस नहीं है। तो इसका मतलब कि अगर देखा जाए तो जो ओवर पॉपुलेशन है वही कारण है हमारे वाटर के शॉर्टेज का।
Next is question number 18. So which one of the following is not a technique to conserve water? अब पानी को कंजर्व करने की कौन सी टेक्निक नहीं है? कंजर्व मतलब क्या होता है? पानी को बचाना, ठीक है। तो भाई कौन सी टेक्निक है जिसमें आप पानी को नहीं बचा पाते हैं? ठीक है। सो रेन वाटर हार्वेस्टिंग, बावरी, ड्रिप इरिगेशन, एवापोरेशन, ठीक है। इसमें से कौन सी ऐसी चीज है जिसमें कि आप कंजर्व नहीं कर रहे, इज नॉट अ टेक्निक। अब रेन वाटर हार्वेस्टिंग एक टेक्निक है जिसमें आप पानी को कंजर्व कर रहे हो, बचा रहे हो। बावरी भी एक टेक्निक्स है, ड्रिप इरिगेशन भी एक टेक्निक है जिसमें आप पानी को बचाते हो। लेकिन एवापोरेशन क्या होता है? मतलब कि पानी का हवा में जाना, वेपर के फॉर्म में कन्वर्ट होना। तो यहाँ पर एवापोरेशन टेक्निक नहीं है, बाकी की ये सारी चीजें क्या है, टेक्निक है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग घरों में की जा सकती है, रेन का पानी आएगा और ग्राउंड वाटर के लेवल को इंक्रीज करेगा। बाउरीज जो कि पुराने जमाने में होती थी वो भी आपके ग्राउंड वाटर लेवल को बढ़ाती है। और ये जो ड्रिप इरिगेशन है उस ड्रिप इरिगेशन में भी पानी ड्रिप बाय ड्रिप प्लांट के रूट तक पहुंचता है, यहाँ वहाँ वेस्ट नहीं होता। तो इसका मतलब इसमें भी आप क्या कर रहे हो, पानी को बचा रहे हो, ठीक। तो इसका मतलब सिर्फ इसमें एवापोरेशन क्योंकि कोई टेक्निक नहीं है तो इसलिए डी ऑप्शन होगा इसका। Next is international year of fresh water is. अब फ्रेश वाटर के लिए एक ईयर को भी बनाया गया, जैसे कि हमने 26 मार्च को वर्ल्ड वाटर डे हम मनाते हैं, उसी तरीके से एक फ्रेश वाटर इंटरनेशनल ईयर को घोषित किया गया था, तो वो होता है 2003। 2003 को एक समिट हुई थी जिसमें बहुत सारे लोग मिले और उस टाइम पर सबसे ज़्यादा पानी को बचाने के लिए बहुत सारी प्रोसेस की गई थी, बहुत सारी टेक्निक्स लाई गई और टेक्निक्स के अलावा बहुत सारी चीज़ें बनाई गई कि हाँ हम ये ये चीज़ें करेंगे, ठीक है। बहुत सारे पॉइंट डिस्कस किए गए, तो वो था आपका international year of fresh water. So the next question is the water bearing layer of the earth is called. तो वो लेयर जिस पर कि अर्थ है हमारी पानी को बेयर कर सकती है, उस लेयर को क्या कहा जाता है? कॉनिफर, हाइड्रोस्फीयर, एक्वीफर या फिर वाटर टेबल। अब देखिए कॉनिफर का क्या मतलब होता है, तो कॉनिफर्स होते हैं एक टाइप के ट्रीज जो कि कुछ इस तरह से होते हैं, मतलब कि ऊपर से थोड़े से कोन टाइप के, है ना। तो ये वाले कहाँ पर मिलेंगे आपको इस टाइप के ट्रीज? तो ये जो आपके ट्रीज हैं ये आपको ठंडी जगह पर मिलते हैं, क्योंकि ताकि जो बर्फ इनके ऊपर गिरे तो ये नीचे की तरफ गिरती जाए, ठीक है। जो भी स्नो इसके ऊपर आती है तो वो इन नुकीले पेड़ों से नीचे की तरफ आ जाती है, क्लियर है। तो इनको आप कॉनिफर कहते हैं। हाइड्रोस्फेयर, तो भाई हाइड्रोस्फेयर जरूर हमारे अर्थ का एक आ, वो वाली लेयर होती है जिस पर कि पानी होता है। हाइड्रो का मतलब होता है पानी, ओके, स्फेयर मतलब कि अर्थ का पोर्शन जिसमें कि वो पानी को वेयर करे, ठीक है। तो वो ये होती है हाइड्रोस्फेयर। एक्वीफायर्स क्या होते हैं कि जो कि आपके पानी को क्लीन करते हैं, ग्राउंड वाटर को। वाटर टेबल क्या होता है? वाटर टेबल मतलब कि वो हिस्सा जहां से आपको अंडरग्राउंड पानी मिलना शुरू हो जाए, ठीक है, अंडरग्राउंड वाटर जहां से आपको अवेलेबल होता है, ठीक है, उसी को आप क्या कहते हो, उसी को आप वाटर टेबल कहते हो। क्लियर है? चलिए, तो यहां से आपको आंसर मिल चुका है कि इसका होगा hydrosphere. Next is sea and oceans are full of water on earth. However, a very small percentage of water present on earth is available for us. This percentage is roughly only 0.006%. अब जरा इस अमाउंट को देखिए और क्या क्वेश्चन बोला था, एक बार दोबारा से सुनिए कि हमारी अर्थ पर क्या है कि बहुत सारा पानी है, सी ओशियंस बहुत सारा है, मतलब आपका मैक्सिमम पोर्शन हमारी अर्थ का क्या है, सिर्फ पानी है। लेकिन उसमें से ये जो 0.006% पानी है, सिर्फ उतना ही क्या है हमें अवेलेबल होता है हमारी अर्थ, मतलब हमारे लिए पीने के लिए या हमारी जितनी भी ज़रूरतें हैं उसको पूरा करने के लिए हम सिर्फ इतना परसेंटेज ऑफ वाटर ही ले पाते हैं, ठीक है, क्योंकि बाकी जो, अ, आपके सी पर या ओशन में जो पानी है वो कैसा है, सॉल्टी वाटर है, जिसका यूज हम हमारे किसी भी तरीके के एप्लीकेशन में नहीं कर सकते, सिर्फ हम उसकी मदद से सॉल्ट ले सकते हैं। ओके, तो ये जो परसेंटेज है जितना पानी हमारे लिए अवेलेबल है वो कितना है, 0.006%। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is a way to use water economically. ठीक है, सो भाई इसमें से कौन सा तरीका है जिसमें आप पानी को इकोनॉमिकली यूज करोगे? Construction of Baori, rain water harvesting, drip irrigation या फिर इनफिल्ट्रेशन। तो भाई इसमें आप कैसे यूज कर सकते हो, तो आप कर सकते हो ड्रिप इरिगेशन से। ये आपका इकोनॉमिकली मतलब कि जिसमें कि कॉस्ट इफेक्टिव पानी का यूज जो है वो होता है आपका ड्रिप इरिगेशन। तो इकोनॉमिकली करने का मतलब क्या है कि मतलब जिसमें आपको कम पैसा लगे और जिसमें आप पानी को भी बचा लो। तो कंस्ट्रक्शन ऑफ बावरी बहुत बड़े लेवल पे आपको बनाना पड़ेगा, रेन वाटर हार्वेस्टिंग अगेन आपको थोड़ा सा ज्यादा पैसा लगेगा, इनफिल्ट्रेशन तो एक प्रोसेस होती है, तो भाई ड्रिप इरिगेशन जो है वो हमारे लिए इकोनॉमिकल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, the amount of water recommended by the United Nation for drinking, washing, cooking and maintaining proper hygiene per person per day is minimum of. तो भाई आपको यूनाइटेड नेशन ने एक अमाउंट दिया हुआ है जिस अमाउंट का पानी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है, तो वो पानी अगर मिलता है तो मतलब कि हम ठीक ठाक कंडीशन में है। तो वो पानी कितना है, फाइव, फिफ्टीन, थर्टी या फिर फिफ्टी लीटर्स, तो वो होता है fifty litres per person per day. ठीक है, पर पर्सन पर डे अगर बात करें तो पचास लीटर पानी की एक व्यक्ति को जरूरत होती है और इतना मिनिमम पानी अगर किसी व्यक्ति को या किसी पर्सन को मिलता है तो दैट मीन्स कि वो एक सफिशिएंट अमाउंट का पानी उसे अवेलेबल है। क्लियर है? तो इसका आंसर कितना होगा, फिफ्टी लीटर्स।
अब क्वेश्चन नंबर 24 पूछा हुआ है, water cycle does not involve which of the following. अब वाटर साइकिल जो होती है पूरी प्रोसेस है, ओशन से पानी का वेपर में बनना, क्लाउड फॉर्मेशन, फिर धीरे धीरे पानी जो रेन के फॉर्म में आएगा उसको ग्राउंड में जाना, रिवर्स में जाना, फिर से वही प्रोसेस शुरू होना, तो ये पूरा एक साइकिल चलता है। तो आपको इस ऑप्शन में बताना है कि वाटर साइकिल में इनमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो इन्वॉल्व नहीं होता। Evaporation, condensation, formation of, uh, formation of clouds या फिर रेन वाटर हार्वेस्टिंग। तो आप ध्यान से देखिए, एवापोरेशन प्रोसेस होती है, एवापोरेशन होना, पानी का एवापोरेट होना होता है, कंडेंसेशन मतलब पानी का ठंडा होना भी होता है, फॉर्मेशन ऑफ क्लाउड्स भी होता है, लेकिन रेन वाटर हार्वेस्टिंग एक डिफरेंट चीज है जो कि हम एक ऐसी टेक्निक है जिसकी मदद से आप ग्राउंड वाटर के पानी को मेंटेन कर सकते हो। इसलिए इसका ऑप्शन क्या होगा? इसका ऑप्शन होगा option number D, that is rain water harvesting, क्योंकि ये वाटर साइकिल का हिस्सा नहीं है। आगे क्वेश्चन नंबर 25 क्या कहता है कि which of the following inhibits the seepage of rain water into the ground. ठीक है, सो इनहिबिट्स तो मतलब कि क्या आ, आपका इसमें से कौन से ऐसा पॉइंट है जिससे कि पानी जो है आपके ग्राउंड में नहीं पहुंचेगा। रेन का जो पानी है वो किन से ग्राउंड तक नहीं पहुंचेगा? आ पक्का फ्लोर, ठीक है, या इसे पुका भी कहते हैं, प्ले ग्राउंड, ग्रास लॉन या फिर फॉरेस्ट लॉन। अब पक्का फ्लोर मतलब क्या होता है कि वहां पर पूरे अच्छे तरीके से फर्श लगी हुई है और उससे पानी नीचे नहीं जा सकता। अब देखिए बारिश होगी तो आपका जो पक्का फ्लोर है क्या उससे पानी जाएगा? नहीं, क्योंकि वहां पे तो पूरा स्टोर है एक तरीके से, आप ये समझ लीजिए किसी तरीके का फर्श लगा हुआ है। प्ले ग्राउंड पे ओपन है, पानी आएगा वहां पर, क्योंकि सॉइल है, छोटी छोटी सी ग्रासेस हैं, तो वो आपके पानी को नीचे पहुंचा देगी। ग्रास लॉन में अगेन ग्रासेस हैं तो पानी नीचे जाएगा। फॉरेस्ट लैंड तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि वहाँ बड़े बड़े ट्रीज होंगे तो जो कि बहुत मैक्सिमम पानी को, रेन वाटर को आपके ग्राउंड के अंदर तक पहुंचाते हैं। तो इनमें से जो एक चीज़ बिल्कुल भी पानी को अंदर तक नहीं पहुंचाती है, सीपेज ऑफ रेन वाटर नहीं करती, मतलब कि नीचे पानी को धीरे धीरे नहीं भेजती है, तो वो है आपका फर्स्ट ऑप्शन, दैट इज पक्का फ्लोर। क्लियर? चलिए, सो क्वेश्चन नंबर 25 के बाद पहुंचेंगे 26 पे। So which of the following statement is और आर करेक्ट. इसमें से आपको बताना है कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही कह रहा है। Water is essential for existence of life. क्या हमारी लाइफ के एग्जिस्टेंस के लिए पानी जरूरी है? जी हाँ, हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है पानी। क्यों जरूरी है? क्योंकि अगर हमें पानी पीना है या नहाना है, कपड़े धोना है, खाना बनाना है, हमारी गाड़ियों के लिए, हमारे घर बनाने के लिए, या फिर हमारी सारी industrial as well as hospital की जितनी भी रिक्वायरमेंट है, सभी में पानी का मैक्सिमम यूज होता है। इसलिए पानी हमारी लाइफ के लिए एसेंशियल है और ऑप्शन नंबर से फर्स्ट जो है करेक्ट है।
Without water there would be no living things on the earth. क्या बिना पानी के इस अर्थ पर कोई भी लिविंग थिंग नहीं रह सकती? तो जी हाँ, अगर पानी नहीं होगा तो प्लांट नहीं होंगे, प्लांट नहीं होंगे तो उनको खाने वाले एनिमल्स कैसे होंगे, वो एनिमल नहीं होंगे तो उन्हें खाने वाले एनिमल्स और ह्यूमंस कैसे हो सकते हैं। तो इसका मतलब कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए पानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसलिए ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल करेक्ट है। Next question, actually about 70% of the earth surface is covered with the water. क्या हमारी जो 71% पानी, मतलब कि जो सरफेस है अर्थ की वो पानी से से कवर्ड है? तो जी हाँ, बिल्कुल है। इसलिए हमारा जो आंसर है वो क्या होगा, ऑल दी अबव, क्योंकि सारे के सारे को आपके जो स्टेटमेंट्स हैं वो बिल्कुल करेक्ट है, रिलेटेड टू पानी, रिलेटेड टू वाटर। चलिए तो अब आगे आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 27 में, जो आपसे पूछा जा सकता है, which of the following are not the liquid form of water, choose the correct combination. अब आपको इसमें बताना है कि लिक्विड फॉर्म ऑफ वाटर क्या है, नहीं है इसमें। स्नो, वाटर वेपर या ice, snow, lake water, lake water and river water, या फिर वाटर वेपर। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आपका जो बिल्कुल भी पानी की तरह नहीं है, वो लिक्विड की तरह नहीं है, वो है snow, ice and water vapour. ठीक, अब वाटर वेपर आपको अलग से भी दिया हुआ है, लेकिन ऑप्शन में ऊपर स्नो और आइस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होना चाहिए, स्नो और आइस। क्लियर है? चलिए, तो इसका ऑप्शन होगा option number A. Next is read the following sentences carefully and choose the correct one. सही बताना है आपको। The highly salty sea water can be made fit for human use but it is very very expensive, expensive to do so. क्या सॉल्टी वाटर को हम ह्यूमंस के अकॉर्डिंग बना सकते हैं, मतलब जो सी वाटर है क्या उसको किसी ऐसी टेक्नोलॉजी से नॉर्मल वाटर में कन्वर्ट किया जा सकता है जो कि बहुत कॉस्टली है। दूसरा, for millions of year of fresh water supply on land has been maintained by the water cycle. आपकी जो वाटर साइकिल है वो आपके पूरी जगह पर पानी को मेंटेन करके रखती है। The trees and plants suck ground water through their roots. क्या ये जो ट्री और प्लांट्स हैं ये ग्राउंड वाटर को अपने रूट से ऊपर की तरफ खींचते हैं? तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें सभी के सभी करेक्ट है कि जो हाईली सॉल्टी वाटर है उसको फिट बनाया जा सकता है ह्यूमंस के लिए, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होगा। Millions of year of fresh water जो है आपकी वो वाटर साइकिल से ही मेंटेन है, और जो ट्रीज और प्लांट है उनको ग्राउंड वाटर से वो अपने रूट पर पानी को भेजते भी हैं और ऊपर की तरफ खींचते भी हैं। ठीक है, चलिए, a man digging the ground near a water body, है ना, एक वाटर बॉडी का मतलब क्या होता है, रिवर या फिर लेक के आसपास वो कहीं पर एक बड़ा सा गड्ढा कर रहा होगा।
Found that the soil was was moist, उसने देखा कि जो सॉइल है वो थोड़ी सी मॉइस्ट है, मतलब कैसी है, गीली है। As he kept digging deeper and deeper, digging मतलब क्या होता है, खुदाई करना, खोदना, है ना, गड्ढा करना। तो वो kept digging deeper and deeper, वो बहुत ज़्यादा गहरा गड्ढा करता जा रहा था, करता जा रहा था। ही रीच्ड अ लेवल, वो एक ऐसे लेवल पे पहुंचा where all the spaces between particles of soil, spaces between particles of soil का मतलब क्या होता है, सॉइल uh, के बीच में जितना भी गैप था सब कुछ, and gaps between the rocks, मतलब उसने जब गड्ढा किया तो उसको मिट्टी मिली और चट्टाने मिलने लगी, रॉक्स मिलने लगे, तो उसने देखा कि वहां पर पानी भरा हुआ है। The upper limit of this layer is called, तो उसके लेयर को क्या कहते हैं, water level, water table, ground water या फिर वाटर लिमिट। तो भाई जब आप गड्ढा करते जाएं और आप उस लेवल पे पहुंच जाएं जहां पर आपको हर पार्टिकल के पास पानी ही पानी मिलना शुरू हो जाए, मतलब पानी भरा हुआ सा नजर आने लगे, तो उसे आप कहते हो वाटर टेबल, ठीक है, क्योंकि उस लेयर से आपको पानी मिलना शुरू हो जाता है। क्लियर है? सो क्वेश्चन नंबर 29 का ऑप्शन था option number B water table. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन 30 की तरफ। तो some of the cause for the shortage of water are, अब पानी के शॉर्टेज के लिए कौन सा कारण हो सकता है? Day by day increasing population, growing irrigation requirement of agriculture, rapid growth of industry. तो भाई ऑब्वियस सी बात है, सारी चीजें एक दूसरे से इंटरलिंक्ड है। पॉपुलेशन बढ़ेगी तो एग्रीकल्चर की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी, एग्रीकल्चर की रिक्वायरमेंट बढ़ेगी तो इंडस्ट्रीज बढ़ेंगी, क्योंकि हमें और भी तो चीज़ें चाहिए हैं। हमें घर में बहुत सारी ज़रूरतों के लिए इंडस्ट्रीज पर हम डिपेंडेंट रहते हैं। ओके, तो इसका मतलब कि ये तीनों कारण जो है ये आपके पानी के शॉर्टेज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसलिए इसका आंसर होगा ऑल the above. Clear? चलिए, सो क्वेश्चन 30 के बाद आएंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर 31। Recently in a science class test, you are asked a question where you have to say whether the statements are correct or not. अब आपका एक साइंस क्लास टेस्ट किया हुआ है, ऐसा सोच लीजिए, और आपसे पूछा गया कि इनमें से कौन सी चीजें करेक्ट है और कौन सी नहीं है। A rock which allow water to pass through, it is called the uh, permeable rock. ऐसा रॉक जो कि अपने में से पानी को पास होने देता है उसे अपन परमेबल रॉक कहते हैं। या फिर rock which does not allow water to pass through it, it is called an impermeable rock. Upper level of water under the ground which occupy all the spaces in the soil and rock is called the water table या all the above. तो जी हाँ, इसका आंसर है all the above. वो आपका ये याद रखिएगा, वो रॉक, ठीक है, जो कि अपने में से पानी को पास होने देती है उसे अपन परमे परमेबल रॉक कहते हैं, और जो नहीं देने जाने देती पानी को उसे इम्परमेबल रॉक कहते हैं। और आपका जो वो हिस्सा ग्राउंड का जहाँ पर पूरा का पूरा पानी आपको ऑक्यूपाई दिखेगा सॉइल्स में, रॉक्स पर, तो वो हिस्सा कहलाता है उसका वाटर टेबल। ओके, इसका आंसर होगा ऑल दी अबव। देखिए हर MCQ से आपको नई चीज सीखने को मिलती है। यहाँ से हमें ये वर्ड सीखने को मिला कि ऐसी रॉक जो कि पानी को पास होने दे अपने में से, और एक ऐसी होती है जो कि पास नहीं होती है, नहीं होने देती, उसे अपन परमेबल रॉक और इम्परमेबल रॉक कहते हैं। आगे चलेंगे क्वेश्चन 32 की तरफ। So consider the following statement and choose the incorrect one. अब गलत आपको चूज करना है, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है। The water table varies from place to place and it may even change at a given place. अब जो वाटर टेबल है वो हर जगह का अलग-अलग हो सकता है और कभी आ, मतलब हर जगह पर अलग-अलग होगा, ये हो सकता है क्या? जी हाँ, ये हो सकता है। Water table rises and falls depending upon the amount of rain water which seeps into the ground and on how much ground water is drawn out. Well, water table जब बढ़ रहा है या फिर घट रहा है, क्या बोला है? Water table rises and falls, ऊपर बढ़ रहा है या घट रहा है, ये डिपेंड करता है कि कितनी बारिश हुई है और कितना पानी आपके ग्राउंड में गया है और कितना सारा जो ग्राउंड वाटर का पानी है वो निकाला गया है। तो जी हाँ, ग्राउंड वाटर टेबल इसी चीज़ पे डिपेंड करता है कि कितना बारिश उसको भर रही है और कितना उसका यूज किया जा रहा है। The village children, children cannot attend their school regularly because they spend hours in the fetching water. क्या वो पानी को फैच करने के लिए उसकी उसकी तलाश में यहाँ से वहाँ घूमते हैं, दूर दूर से पानी लेकर के आते हैं, इसी कारण से क्या वो स्कूल नहीं जा पाते? तो जी हाँ, यही कारण है। तो आपसे पूछा गया था कि इनकरेक्ट क्या है, तो इनमें से कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, क्योंकि वाटर टेबल हर जगह का अलग-अलग हो सकता है। कहीं बारिश अच्छी होती है तो वहाँ अच्छा होगा, पेड़ पौधे हैं ज़्यादा अच्छे, बहुत घने घने जंगल है तो वहाँ वाटर टेबल अच्छा होगा, लेकिन एक ऐसी जगह जहाँ पर वाटर रेन नहीं हो रही है, पेड़ पौधे नहीं हैं, तो वहाँ वाटर टेबल कम होगा, मतलब वहाँ पर पानी का लेवल कम होगा। तो प्लेस टू प्लेस डिपेंड करता है कैसा वाटर टेबल है। क्लियर है? तो भाई आपके जो तीनों ऑप्शंस थे ये करेक्ट थे, और आपसे क्योंकि पूछा हुआ था कि इनकरेक्ट बताइए, तो इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा नन ऑफ द अबव, क्योंकि कोई भी गलत नहीं है। Every drop count is a slogan related to. अब देखिए क्वेश्चन अलग तरीके से पूछा जा सकता है, तो भाई एवरी काउंट ड्रॉप किससे रिलेटेड है? Counting of drops of any liquid, counting of water drops, importance of water या इंपॉर्टेंस ऑफ काउंटिंग, तो हमने डिस्कस किया था, ये होता है इंपॉर्टेंस ऑफ water.
In a quiz competition, you are asked a question where you have to choose the statement which is or incorrect, which is or are incorrect, मतलब दो भी गलत हो सकते हैं। Depletion means reducing or lowering the amount of something. Depletion का मतलब होता है किसी चीज का अमाउंट रिड्यूस होना या धीरे-धीरे लोअर होना, कम होना। तो जी हाँ, डिप्लीशन का मतलब यही होता है। We draw, draw ground water for our use with the help of well, tube well and hand pumps. क्या हम ग्राउंड वाटर को वेल, ट्यूब वेल या फिर हैंड पंप्स की मदद से ले सकते हैं? तो जी हाँ, ले सकते हैं। When it rains, the rain water seeps into the ground and the ground water is recharged. जब बारिश होती है तो रेन वाटर जो है वो ग्राउंड में जाता है और ग्राउंड वाटर जो है वो रिचार्ज हो जाता है, मतलब कि ग्राउंड वाटर में पानी भर बढ़ जाता है। तो जी हाँ, ये बिल्कुल सही है। और अगेन क्योंकि आपसे इनकरेक्ट पूछा हुआ था, इसका मतलब कि इसमें से कोई भी इनकरेक्ट नहीं है और इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? इसका ऑप्शन होगा none of the above. Okay, 35. Priya appeared in class test but he confused to know the incorrect statement. Would you help him to know that? Snow and ice both are solid form of water. जी हाँ, स्नो और आइस दोनों सॉलिड फॉर्म होते हैं। Year 2003 was observed as the International Year of Fresh Water. क्या 2003 ईयर को फ्रेश वाटर डे का इंटरनेशनल ईयर कहा गया था? जी हाँ, ये था international year of fresh water. Rapid growth of industries is one of the cause for water shortage. जी हाँ, the process of seeping of water into ground is called the filtration. तो इसमें आपको <clears throat> इनकरेक्ट बताना है, तो इसका है the process of seeping of water into the ground is called the filtration. जी नहीं, उसे हम कहते हैं इनफिल्ट्रेशन। क्या कहते हैं? इनफिल्ट्रेशन। ठीक है, क्या कहा जाता है? सिर्फ आई एन की मिस्टेक किसने की हुई है, तो ये इनकरेक्ट ऑप्शन है। क्लियर? चलिए, तो यहाँ से क्वेश्चन 35 को हम कर देते हैं खत्म, क्योंकि उसका ऑप्शन हमें मिल चुका है और हम इस एमसीक्यू को यहीं पर फिनिश करते हैं कुछ आपके chapter 16 के। आई होप आपको ये एमसीक्यू हेल्पफुल लगे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये तो chapter 16 का एमसीक्यू था, इसके अलावा हमने सारे चैप्टर्स के एमसीक्यू ऑलरेडी आपके कॉन्सेप्ट वीडियो के साथ डाले हुए हैं, वहां पर आपको ये अवेलेबल है, तो आप जाकर के बिल्कुल देख सकते हैं। भाई अगर नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ कैसे देखेंगे। आपको जाना है Magnet Brains पर। Magnet Brains पर जैसे ही आप जाते हैं तो आपको यहाँ अपनी क्लास सेलेक्ट करनी पड़ेगी। क्लास 7th आप सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद आपको आप जो भी सब्जेक्ट पढ़ना होता है उसे आपको सेलेक्ट करना है। तो आपको साइंस पढ़ना है तो आप वॉच नाउ पर क्लिक करें। जैसे ही आप वॉच नाउ पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से कि स्क्रीन ओपन हो जाएगी, जिसमें नीचे की तरफ चैप्टर्स, उनके टॉपिक, हर चैप्टर का एमसीक्यू सब कुछ आपको दिखेगा। आपको बस उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते साथ ही एक वीडियो ओपन हो जाएगा। इस वीडियो को शुरुआत से आखिरी तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको हर टॉपिक, हर एमसीक्यू बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा और याद भी रहेगा। वेल, अगर जब आप वीडियो देखते हैं और आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और इसे शेयर करिए अपने सेम क्लास के स्टूडेंट्स के साथ। और आप उनसे भी शेयर कर सकते हैं चैनल को जो कि आपकी क्लास में नहीं बल्कि आपसे थोड़े बड़े या छोटे हैं, क्योंकि हमारे पास है 100% free classes from kindergarten to class 12। और 100% फ्री का मतलब ये है आपको कभी भी कोई भी फीस देने की ज़रूरत नहीं है, ना किसी तरीके का सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत है। यहाँ आपको सारी चीज़ें, सारे चैप्टर्स करवाए जाते हैं 100% फ्री। तो आपसे आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, आपके चैप्टर से रिलेटेड अगर आपको अपडेट जाननी है तो ज़रूर आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी रिसेंट अपडेट है वो आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाए। अब मैं मिलूंगी आपको हमारे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.